दोस्तों Kia Sonet जो कि एक बहुत ही बेहतरीन सब कॉम्पैक्ट suv लग रही है, उससे रिलेटेड हमारे पास एक बहुत ही तगड़ी इन्फॉर्मेशन आई है जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं इस वीडियो में। आपको बता दूं कि वेरिएंट वाइज जो फीचर्स हैं वो पूरी तरीके से ऑफिशियल तरीके से आउट हो गए हैं, वो हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का autowhizz पे। मेरा नाम है हर्षित और आज हम बात करने वाले हैं Kia Sonet के बारे में और मैं आपको बताने वाला हूं इसके वेरिएंट वाइज जो भी फीचर्स मिलेंगे उसके बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फाइनली अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी इंतज़ार के। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इसके कौन-कौन से वेरिएंट्स आएंगे, क्या-क्या ट्रिम्स होंगे। तो इसके कुल मिला के दो ट्रिम्स होंगे, एक होगा टेक लाइन और जीटी लाइन। अगर वेरिएंट्स की बात करी जाए तो इसमें आपको मिल जाएंगे H T E, H T K, H T K plus, H T X, H T X plus, ये सारे वेरिएंट्स आपको मिलेंगे टेक लाइन ट्रिम में। इसके अलावा अगर बात करी जाए जी टी लाइन ट्रिम की तो इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही वेरिएंट होने वाला है जो कि जी टी एक्स प्लस होने वाला है। तो ये सारे इसके कुछ कुल मिला के ट्रिम्स और वेरिएंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन थी। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले अगर स्टार्ट किया जाए इसके बेस वेरिएंट से यानी कि एच टी ई वेरिएंट से, इसके बारे में आपको सबसे पहले इंजन के बारे में बता दूं। इसमें आपको मिलने वाला है 1.2 लीटर्स की कैपेसिटी का नेचुरली एस्पिरेटेड petrol engine जो कि 5 स्पीड manual transmission के साथ आएगा। इसके अलावा अगर बात करी जाए दूसरे इंजन ऑप्शन की तो वो मिलेगा आपको 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी का, जिसके अंदर आपको 6 स्पीड manual transmission देखने को मिल जाएगा। अब अगर बात करी जाए इसके फीचर्स के बारे में यानी कि बेस वेरिएंट के फीचर्स के बारे में, तो इसके बारे में आपको बता दूं इसमें डुअल एयरबैग्स मिल जाएंगे, ABS with EBD होगा, रियर पार्किंग सेंसर होने वाला है, फ्रंट डिस्क ब्रेक्स होंगे, हेलोजन हेडलैम्प्स होने वाले हैं, हार्ट बीट टेल लाइट्स होने वाली है, टाइगर नोज ग्रिल होगी, 15 इंच के स्टील व्हील्स मिल जाएंगे आपको with covers, rear centre garnish reflector होगा, ब्लैक फैब्रिक इंटीरियर होने वाला है, सिल्वर फिनिश एसी इवेंट्स होने वाले हैं, टिल्ट एडजस्टेबल स्टीयरिंग व्हील होगा। इसके अलावा front and rear USB charging point होने वाला है, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVMs हो जाएंगे, रियर एसी वेंट्स मिल जाएंगे, फ्रंट एडजस्टेबल हेडरेस्ट होगा, 3.5 इंचेस का मोनोटोन MID unit देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको इसके बेस वेरिएंट यानी कि HTE में देखने को मिल जाएंगी। अब दोस्तों चलिए चलते हैं दूसरे वेरिएंट की तरफ जो कि होने वाला है HTK variant. इससे पहले आपको बता दूं जो भी इंफॉर्मेशन हमारे पास ब्रोशर के थ्रू आई है ये वेरिएंट वाइज फीचर से रिलेटेड, वो मैं अपने जो वीडियो है उसमें फ्लैश करता रहूँगा, तो अगर आपको वो भी देखना है तो आप पॉज करके उसको देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फाइनली अब बात कर लेते हैं Sonet के HTK variant के बारे में, इसके इंजन ऑप्शंस के बारे में और ट्रांसमिशन के बारे में अगर आपको बताऊं तो इसमें आपको मिलेगा 1.2 लीटर्स की कैपेसिटी का petrol engine 5 speed manual transmission के साथ, और दूसरा होगा 1.5 लीटर्स का इंजन जो कि 6 स्पीड manual transmission के साथ आएगा। तो यानी कि HTE और HTK variant में इंजन और ट्रांसमिशन वाइज आपको कोई भी चेंज नहीं देखने को मिलेगा। जो भी चेंजेस होने वाले हैं वो सारे इसके फीचर्स में मिलेंगे।
तो इसमें देखिए ऊपर वाले तो आपको सारे फीचर्स देखने को मिल ही जाएंगे, इसके अलावा कुछ एडिशनल फीचर्स जो मिलेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। 16 इंचेस के सिल्वर स्टाइल्ड एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा ब्लैक इंटीरियर थीम होंगी और इसके अलावा जो इसकी सीट्स वगैरह होंगी वो काफ़ी प्रीमियम होने वाली हैं। हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट होगी, कीलेस एंट्री मिल जाएगी, रियर डोर पावर विंडोज़ होंगी, फॉलो मी होम हेडलैम्प्स होने वाले हैं, two DIN audio system with Bluetooth connectivity होगा, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स होने वाले हैं, फोर स्पीकर्स होंगे, यूवीओ लाइट कनेक्टिविटी होने वाली है। तो ये सारे फीचर्स आपको इसके सेकंड वेरिएंट यानी कि HTK variant में देखने को मिल जाएंगे। अब देखिए दोस्तों, फाइनली अगर बात करी जाए सोनेट के तीसरे वेरिएंट के बारे में, तो यहाँ पे HTK plus variant की अगर बात करी जाए तो इसके सबसे पहले इंजन ऑप्शंस और ट्रांसमिशंस के बारे में अगर आपको बताऊं तो बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। देखिए 1.2 लीटर्स की कैपेसिटी का petrol engine जिसके साथ आपको 5 स्पीड manual transmission मिलेगा। दूसरा होगा 1.0 लीटर्स की कैपेसिटी का टर्बोचार्ज petrol engine जिसके साथ आपको 6 स्पीड IMT मिलेगा। तीसरा होने वाला है 1.0 लीटर्स की कैपेसिटी का टर्बोचार्ज petrol engine जिसके साथ आपको 7 स्पीड DCT transmission मिलेगा। पांचवा होने वाला है 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी का diesel इंजन जो कि ट्रांसमिशन ऑप्शन के साथ आएगा 6 manual transmission के साथ। और जो लास्ट ऑप्शन होने वाला है वो 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी का डीजल ऑप्शन होने वाला है जो कि 6 स्पीड ऑटोमेटिक के साथ आएगा। तो बहुत सारे आपको इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे इंजन और ट्रांसमिशन में। अब देखिए फाइनली बात करी जाए अगर इसके फीचर्स के बारे में तो आपको बता दूं प्रोजेक्टर फॉग फॉग लाइट्स मिल जाएंगी, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स होंगे, रूफ रेल्स होने वाली हैं, शार्क फिन एंटीना हो जाएगा, क्लाइमेट कंट्रोल होगा, रियर डिफॉगर होने वाला है, रियर पार्सल ट्रे मिल जाएगी, 8 इंच का touch screen infotainment system with Apple CarPlay और एंड्रॉयड ऑटो मिल जाएगा। इसके अलावा रियर व्यू कैमरा देखने को मिल जाएगा, ड्राइविंग रियर व्यू मॉनिटर होने वाला है, E S C H A C V S M brake assist, ये सारे फीचर्स मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको बता दूं कि जो नॉब पे है उसको लेदर से रैपिंग होगी तो वो भी एक काफ़ी थोड़ा सा प्रीमियम प्रीमियमनेस ऐड करता है इसके कैबिन को, वो मिल जाएगा। इसके अलावा मल्टी ड्राइव मोड्स होंगे, ट्रैक्शन कंट्रोल होगा जो कि सिर्फ और सिर्फ DCT वाले वेरिएंट में होगा जो कि 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी के टर्बोचार्ज petrol engine के साथ आएगा। तो दोस्तों ये सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे HTK plus variant में। अब यहाँ पे दोस्तों आपको बताना चाहूँगा चौथे वेरिएंट के बारे में जो कि HTX variant होगा। इसमें आपको दो इंजन ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। एक होगा 1.0 लीटर्स की कैपेसिटी का टर्बोचार्ज petrol engine जो कि आएगा 6 स्पीड IMT transmission के साथ। दूसरा होने वाला है 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी का diesel इंजन जो कि आएगा 6 स्पीड manual transmission के साथ। इसके अलावा अब अगर बात करी जाए फीचर्स के बारे में तो ऊपर वाले तो आपको सारे ही फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, बाकी जो एडिशनल फीचर्स मिलेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो आइसोफिक्स चाइल्ड सीट मिल जाएगी, LED headlamps and LED LED DRLs देखने को मिल जाएंगे, LED tail lights होने वाली है, सिल्वर स्किड प्लेट होने वाली है, rear bumper with dual muffler design होगा, इलेक्ट्रिक सनरूफ मिल जाएगी, क्रोम डोर हैंडल्स देखने को मिल जाएंगे, बेज और ब्लैक कलर के इंटीरियर्स होने वाले हैं, सेमी लेदर की आपको सीट्स देखने को मिल जाएंगी और सिल्वर स्टिचिंग होने वाली है। इसमें आपको जो फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील है वो लेदर से पूरा कवर्ड होगा और जो गियर नॉब है वो लेदर से पूरा कवर्ड होगा, smart key with push button होगा, cruise control, remote engine start, rear seat armrest होने वाला है, rear seat adjustable headrest होने वाला है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसके H T X, H T X variant में देखने को मिल जाएंगी। तो मेरे ख्याल से काफ़ी बढ़िया बढ़िया फीचर्स आपको इसमें ऑफर किए जा रहे हैं अब तक तो। चलिए अब आपको बता दूं कि सोनेट के HTX plus variant में क्या-क्या मिल जाएगा। इसमें आपको 1.0 लीटर्स की कैपेसिटी का petrol engine मिलेगा जो कि टर्बोचार्ज होगा। इसमें आपको 6 स्पीड IMT transmission और जो दूसरा इंजन ऑप्शन होगा वो 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी का diesel इंजन होगा जिसके साथ 6 स्पीड manual transmission होगा। अब देखिए इसके फीचर्स के बारे में आपको बता दूं तो इसमें आपको high high line TPMS यानी कि टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम देखने को मिल जाएगा। 16 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे, LED sound mood lights देखने को मिल जाएंगी, लेदर रैप डोर ट्रिम्स देखने को मिल जाएंगे, रियर वाइपर एंड वॉशर मिल जाएगा, 10.25 इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम होने वाला है जो कि पूरी तरीके से सेम आपको सेल्टॉस वाला देखने को मिल जाएगा। UVO connected car technology होगी, बोस का स्पीकर आपको देखने को मिल जाएंगे, 7 स्पीकर होने वाले हैं, वेंटिलेटेड फ्रंट सीट्स होने वाली हैं, एयर प्यूरिफायर होने वाला है, 4.2 इंचेस की कलर MID unit देखने को मिल जाएगी, auto, auto dimming IRVMs देखने को मिल जाएंगे, डुअल टोन पेंट जॉब देखने को मिल जाएगा जो कि ऑप्शनल रहने वाला है। तो ये सारे फीचर्स आपको HTX plus variant में देखने को मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों अब फाइनली बात कर लेते हैं सोनेट के सबसे हाई एंड स्पेक वेरिएंट के बारे में जो कि GTX plus variant है। इसमें आपको बता दूं कि जो टर्बोचार्ज petrol engine है 1.0 लीटर्स की कैपेसिटी का, इसमें दो ट्रांसमिशन ऑप्शन मिल जाएंगे, एक होगा 6 स्पीड IMT और दूसरा होगा 7 स्पीड DCT। इसके अलावा जो दूसरा इंजन ऑप्शन मिलेगा वो 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी का diesel इंजन होगा जो कि आने वाला है 6 स्पीड manual transmission के साथ और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ। तो ये सारे कुछ ऑप्शंस आपको इंजन और ट्रांसमिशन के से रिलेटेड देखने को मिल जाएंगे सोनेट के हाई स्पेक वेरिएंट के बारे में। अब देखिए फीचर्स के बारे में अगर बात करी जाए तो ऊपर वाले आपको सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जो एडिशनल फीचर्स होंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। 6 एयरबैग्स मिल जाएंगे, फ्रंट पार्किंग सेंसर्स होगा, 16 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील्स होने वाले हैं जिसके ऊपर आपको रेड व्हील कैप देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा फ्रंट ब्रेक कैलिपर्स जो होंगे वो लाल कलर के होने वाले हैं, ग्लॉसी ब्लैक ग्रिल आपको देखने को मिल जाएगी जिसके ऊपर आप GT लोगो देखेंगे, वो काफ़ी बढ़िया देखने में लगती है। इसके अलावा फ्रंट और rear bumpers with red accent देखने को मिल जाएंगे, टर्बो शेप्ड स्किड प्लेट होने वाली है, diffusers fin rear skid plate हो जाएगा, फ्लोटिंग रूफ रेल्स हो जाएगा, एल्यूमिनियम फिनिश पैडल्स होने वाले हैं, glossy black finish AC vents देखने को मिल जाएंगे, स्मार्ट वॉच कनेक्टिविटी होने वाला है, wireless charger with cooling function होने वाला है, डुअल टोन कलर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये ढेर सारे फीचर्स आपको कुल मिला के सोनेट के अंदर देखने को मिल जाएंगे।
अब देखिए दोस्तों, मुझे पर्सनली ऐसा लगता है जो इसका HTK+ variant है वो सबसे ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा किसी के लिए भी, क्योंकि इसमें आपको सारे इंजन ऑप्शंस, सारे ट्रांसमिशन ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा जितने भी फीचर्स होंगे वो मेरे ख्याल से एकदम सफिशियंट हैं। तो मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट जो वेरिएंट इसमें से कुल मिला के निकल के आ रहा है वो HTK+ variant है। आपको क्या लगता है इसके बारे में मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन या फिर सजेशन है मेरे लिए तो मुझे वो भी नीचे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, finally at last, thank you for watching, drive safe and until next video, good bye.